नमस्कार दोस्तों जी, मेरा नाम है विवेक पांडे, स्वागत है Adda247 YouTube चैनल पे। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आज के सेशन में। दोस्तों जब भी हम बैंकिंग के प्रिपरेशन के बारे में बात करते हैं तो हमारे जहन में ये आता है कि क्या सब्जेक्ट इसमें पढ़ना होता है। सिंपल सा शॉर्ट क्लियर है सबका कि हम यहाँ पे इंग्लिश पढ़ते हैं, हम यहाँ पे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ते हैं, हम यहाँ पे रीजनिंग एबिलिटी पढ़ते हैं, यहाँ पे हम पढ़ते हैं general awareness including banking awareness static GK. लेकिन जब ये सब पढ़ रहे होते हैं तो एक दिमाग में हट जाता है कि क्या Computer knowledge भी इसका एक अंग है? तो बिल्कुल Computer knowledge इसका एक अंग है। आप बैंकिंग की तैयारी करते हैं तो अगर आपके जहन में कि मुझे IBPS RRB PO and Clerk का एग्जाम देना है, आपके जहन में RBI Assistant का एग्जाम देना है, और कुछ ऐसे एग्जाम जो बैंकिंग पैटर्न पे होता है, जैसे यूपीएससी ईपीएफओ के बारे में बात करते हैं, EPFO SSA के बारे में बात करते हैं, तो ये कुछ एग्जाम है जिसमें आपका computer अवेयरनेस है वो आता है। और Computer अवेयरनेस ये नाम अलग अलग होते हैं, कहीं Computer अवेयरनेस होता है, Computer knowledge होता है, ठीक है, कहीं आपका बेसिक computer लिखा होता है, या किसी किसी एग्जाम में ये computer लिटरेसी भी लिखा रहता है। अब ये ऐसा सब्जेक्ट है जिसको हम लोग पांचवा पिलर कहते हैं बैंकिंग एग्जामिनेशन की, और ये पांचवा पिलर की महत्ता ये है कि ये आपका एक सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र हो सकता है। कब? तो आपके फाइनल सिलेक्शन में। जब हम किसी भी प्रिपरेशन के बारे में बात करते हैं तो हम सोचते हैं हमेशा फाइनल सिलेक्शन के बारे में। अगर ये आप अभी तक नहीं सोच रहे हैं तो सोचना शुरू कर दीजिए, क्योंकि सिर्फ एग्जाम अटेम्प्ट ले लेना ये आपकी ख्वाहिश नहीं होनी चाहिए। आपकी ख्वाहिश ये होनी चाहिए कि फाइनल मुझे को सिलेक्शन लेना है। जब सिलेक्शन के बारे में बात करेंगे तो क्या-क्या उसमें चीजें इंक्लूड होगी ये आपको पहले से पता होना चाहिए, और उसके लिए क्या-क्या काम करना चाहिए ये आपको भी मालूम होना चाहिए। तो गाइस उसी मैं बात करता हूँ कि आज मैं पांचवें सब्जेक्ट के बारे में बात करूंगा और वो है Computer knowledge. आप दिमाग में बैठा लो आज से कि अगर बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, और मुझे जहां तक पता है कि आप सारे बच्चे आईबीपीएस का एग्जाम जरूर दोगे, तो IBPS RRB PO Clerk या RBI Assistant या ईपीएफओ जैसे एग्जाम को आप बिना computer का क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। क्वालिफाई तो दूर की बात, मैं आपके इसके बारे में ये कह रहा हूं कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको एक तुरुप का इक्का साबित होगा। तुरुप का इक्का कहने का मतलब है कि आप इसमें एक अच्छा एफर्ट डाल के, यानी कि एक एवरेज एफर्ट डाल के इसमें अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब एवरेज तो नहीं कहेंगे क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया, तो एक हेल्दी एफर्ट आपको डालना पड़ेगा और एक अच्छा स्कोर इस पर आप कर सकते हैं। कैसे स्कोर करेंगे, क्या इसका इंपॉर्टेंस है, वो आज की वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। तो चलिए सेशन की स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बता दूं कि आज जो सेशन है कि कैसे Computer knowledge को बनाए सब Scoring Subject. यहाँ पे IBPS RRB PO and Clerk 2023 और RBI Assistant 2023 जो अभी हमारे सामने है। मैं आपको बता दूं, यहां मैंने लिखा है Computer knowledge, ये किसी किसी एग्जाम में Computer अवेयरनेस के नाम से लिखा होता है, कहीं कहीं computer लिटरेसी के नाम से भी लिखा होता है। थोड़ा सा फ्रेमवर्क पे हम चर्चा करें गाइस, तो अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे आईबीपीएस के बारे में तो आपको ये पता होना चाहिए, ये अभी तक आपको हमारे माध्यम से पहुंचा भी दिया गया हो कि एग्जाम का पैटर्न क्या है। तो Clerk का पैटर्न कुछ इस तरह है जिसमें reasoning ability and numerical ability के बारे में बात करते हैं। उसी प्रकार हम मेंस के बारे में बात करते हैं और मेंस में हमारा क्या है, तो गाइज मेंस में हमारा याद रखिएगा वहां पे मेरा computer आता है और ये मेरा एक, आप देख पा रहे हो यहाँ अगर वेटेज, एक सेकंड, यहाँ अगर मैं वेटेज के बारे में बात करता हूँ तो Computer knowledge के आपके 40 क्वेश्चन है जो 20 मार्क्स का वेटेज रखता है, ठीक है, 40 क्वेश्चन 20 मार्क्स का, ये है IBPS RRB का, ठीक है। कितनी बड़ी बात है, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे ये क्वेश्चन है और ये मार्क्स है, ठीक है, तो 40 क्वेश्चन है और आपका 20 मार्क्स का वेटेज रखता है और 20 मार्क्स में आप यहाँ पे 80 टू 90% का स्कोर कर पाते हैं, क्योंकि जब हम बात करते हैं फाइनल सिलेक्शन के बारे में तो सिर्फ सवाल सॉल्व करना ही बड़ी बात नहीं होती, आपको सही स्ट्रैटेजी भी अपनाना होता है। स्ट्रैटेजी कहने का मतलब है कि गाइज अगर मेरे एग्जाम में 80 नंबर कट ऑफ जा रहे हैं तो ये 80 नंबर कैसे मुझे लाना है, इसके लिए एनालिसिस करना पड़ता है और इसके लिए बहुत सारी चीजें पकड़नी पड़ती है, बहुत सारी चीजें छोड़नी भी पड़ती है। उदाहरण के तौर पे अगर मान लीजिए एग्जाम हॉल में बैठे हैं, कुछ ऐसे सवाल हो गए जो आपको थोड़ा टाइम ज्यादा कंज्यूम कर रहा है, तो आप उस एग्जाम को वहीं पे छोड़ोगे, उस क्वेश्चन को, और अगले क्वेश्चन में मूव ऑन करोगे। जब अगले क्वेश्चन ऐसे मूव करते जाओगे तो जब computer के सेक्शन में जाओगे तो वो एक ऐसा सेक्शन आपका बनेगा जो आपको लगेगा कि सर 20 में इसमें तो हम कर सकते हैं 17-18 सही। तो ये वाला अप्रोच कैसे होगा ये हम चर्चा करने वाले हैं। तो गाइस जैसे मैंने आपको बताया Computer knowledge में 40 क्वेश्चन में 20 मार्क्स रहेंगे और आपका 80 से 90, उसी तरह सेम ही है। और उसके बाद थोड़ा सा हम सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ के बारे में बात करते हैं। गाइस क्वेश्चंस का लेवल अच्छा रहता है तो इस वजह से कट ऑफ आप देख सकते हैं कि अगर 40 क्वेश्चन जो आपका था जिसमें आपका 20 मार्क्स का पेपर था, एस सी एस टी के लिए 3.50 था और ईडब्ल्यूएस के लिए 6 नंबर का कट ऑफ था, यानी कि 6 आउट ऑफ 20। ठीक है, इस सब्जेक्ट में अगर मैं बात करता हूँ ग्रैंड कट ऑफ का तो वो 80 से 85 के आसपास था। आप देख लेना हर स्टेट का अलग अलग होता है, मैं आपको अभी दिखा भी दूंगा। ये देख सकते हो कि 82 आंध्र प्रदेश का गया था, 61 अरुणाचल प्रदेश का, बिहार का 82, ऐसे करके अब इसी रेशियो में आपको देख रहे हो हरियाणा का ज्यादा गया था 91 92, और ये आपका 200 में ये देखने को मिल रहा है। ठीक है, चलिए तो गाइज अगर मैं बात करता हूं, अगर 80 नंबर के बारे में हम बात सोच रहे हैं तो ये एक ऐसा सेगमेंट है जिसमें आप 72 टू 80 के बारे में आप सोच सकते हो और सोच सकते हो और इसको कर भी सकते हो। ठीक है, क्योंकि ये ऐसा नहीं बोल रहा है कि एक बार ये बोलता है ये सब्जेक्ट कि सर एक बार ना मुझे आप जान लो, मुझे आप जान लोगे तो मैं आपको फायदा ही दूंगा, नुकसान आपको नहीं दूंगा। इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि बच्चे इसको इसका अंग समझ ही नहीं रहे। यानी कि जब बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो लगता है कि ठीक है यार ये मेंस में आता है ना और फिर भी चार ही एग्जाम में आता है, तो इस चक्कर में वो पढ़ते ही नहीं है और वो तब तक नहीं पढ़ते जब तक इसके चक्कर वो मतलब फेल ना हो जाए। बहुत सारे बच्चों का मुझे ऐसा मैसेज आता है कि सर मेरा 2 नंबर से रह गया, मेरा 0.25 से रह गया, ऐसा बहुत सारे केसेस हैं जो आपको देखने को मिलते हैं। तो गाइज इन केसेस में आप ना फंसे, इसके लिए एक बहुत बड़ा ये वरदान होगा। कौन? तो ये सब्जेक्ट आप इसको इस तरह से अप्रोच करके अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। कट ऑफ अगर ये गया है तो कहीं ना कहीं पेपर का स्टैंडर्ड भी अच्छा होता है। जब पेपर का स्टैंडर्ड अच्छा होता है तो कहीं ना कहीं आपको उसके बारे में नॉलेज भी होना चाहिए। तो ये चीज समझ में आ गया सबसे पहले। तो गाइज अगर 80 नंबर के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप कुछ कुछ सेगमेंट में, जैसे यहाँ पे 70 टू 80 कर ले, आप जीए में कुछ अच्छा स्कोर करके, और बाकी सारे सेगमेंट अगर सेक्शन से थोड़ा सा भी आगे बढ़ते हैं तो वो 80 टू 85 के रेंज में आ जाते हैं। इसलिए मैं कहता हूं किसी एग्जाम को क्रैक करने के लिए उस एग्जाम को पढ़ना बहुत जरूरी है। जब एग्जाम को पढ़ेंगे तो ये एनालिसिस रिपोर्ट भी आपके पास होना चाहिए कि भाई हमको कौन सा पेपर पे ज्यादा टाइम करना होगा, कौन सा पेपर पे हमें कम टाइम करना, क्योंकि जब पीओ जैसे लेवल का एग्जाम आप देते हैं तो वहां पे कट ऑफ कम जा रहे हैं, आप देख रहे हो पर 40 टू 50% का ऑफ आसपास कट ऑफ जा रहे हैं। जब उस लेवल का कट ऑफ आप जा रहा है तो कहीं ना कहीं कुछ चीजें मुझे छोड़नी पड़ेगी और कुछ चीजें पकड़नी पड़ेगी। तो इसमें आपका ये बहुत बड़ा काम आने वाला है। लेकिन अगर इसके बारे में आपका पूर्ण जानकारी है तो, अगर सिर्फ इसको ऐसे कैजुअली पढ़ के चले जाओगे तो सबसे बड़ा धोखेबाज भी यही निकलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बच्चे जब एग्जाम देने के लिए जाते हैं उनको लगता है कि मुझे सब आता है और वो उस चक्कर में गलत करके आ जाते हैं और नेगेटिव मार्किंग उनकी चली जाती है। तो गाइज ये IBPS are ये आईबीपीएस का रिपोर्ट था। उसी प्रकार मैं बात करता हूँ आरबीआई के बारे में, तो आरबीआई के आप देख सकते हो कि आपका क्या प्री का पेपर है, मेंस का पेपर में इसका क्या है, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का है। तो ये तो और बड़ा ब्रह्मास्त्र हो गया, ये तो और बड़ा ब्रह्मास्त्र है, ये 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का दे रहा है। तो यहाँ पे कंप्लीट सेगमेंट है, यानी आरबीआई जैसे एग्जाम को आप बिना computer को सॉल्व ही नहीं कर पाओगे, ये यहाँ पे कटु सत्य है यहाँ पे। तो गाइज आप देख सकते हो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए आ रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको बता दूं कि गाइज जो सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ आप देख सकते हो कि ईडब्ल्यूएस की मैं बात करता हूँ, रीजनिंग का 14 नंबर है, इंग्लिश का 14 नंबर है फोर्टीज में, और यहाँ पे 14 है, computer का 14 है, यानी लगभग लगभग बराबर ही गया है कट ऑफ इसका, ठीक है। तो दैट मीन्स यहाँ पे भी वही फंड है कि भाई इसमें तो हम अच्छा स्कोर कर सकते हैं। हो सकता है कुछ हिंदी मीडियम वाले बच्चों को इंग्लिश में वीकनेस आ जाए, हो सकता है कि रीजनिंग कुछ ऐसा पजल आपको फंसा दे कि हम आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। तो इस केस में आपका ये जो है ये सब्जेक्ट, और मैं इस सब्जेक्ट को भी ऐड करूंगा, ये दोनों आपका वहां पे वरदान साबित होगा। लेकिन एट रैंडम चाहोगे कि ये मुझे सपोर्ट कर दे तो ऐसा नहीं होगा। ये बोलता है कि भाई आपको ना, आप मुझे हर दिन थोड़ा सा स्नेह स्नेह मेरा यूज करो, मैं आपको बहुत मदद देने वाला हूं। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि गाइज अगर यहाँ 40 नंबर, नंबर का पेपर है, कट ऑफ जो भी है, आप यहाँ पे 30 25 के बारे में आराम से सोच सकते हैं, ठीक है, सोच सकते हैं। आ, ऐसा नहीं कि आप बिना पढ़े सोच सकते हैं, आपको पढ़ना होगा इन चीजों के लिए, ठीक है। तो ये आपका बहुत बड़ा की एलिमेंट स्कोर होगा, ठीक है, आप समझ सकते हैं कि कैसे यहाँ पे किया जा सकता है। अब सवाल ये खड़ा होता है, ये मैंने एक बार मेंस का भी सब्जेक्ट पूरा ग्रैंड कट ऑफ देख लो, जैसे ईडब्ल्यूएस में 107 का कट ऑफ गया हुआ है, अहमदाबाद का, बेंगलुरु का, भोपाल का, भुवनेश्वर का, अलग अलग रीजन का है ये, ठीक है। तो गाइज आप देख सकते हो कि अगर हम वहां पे 107 नंबर का कट ऑफ है, दैट मींस 50% का वेटेज है। अगर 50% में मेरा अगर computer में अगर, अगर कितना है 101, अगर 40 में अगर 30 के आसपास हम स्कोर करने की कोशिश करें, चलो 30 ही मान लेते हैं, तो क्या हम इसको अच्छे से टैकल नहीं कर पाएंगे? तो दैट मीन्स ये आपका एक Scoring Subject में वहां पे बन सकता है अगर आप इसको अच्छे से टैकल करेंगे तो। लेकिन आज आप जहन में ये बैठा लो कि ये आपका एक अभिन्न अंग है, तभी आपको ये इंपॉर्टेंस देखने होगी, तभी ये आपको साथ देता है। चलिए बात करते हैं कुछ चीजों पे कि सर computer की अगर मैं बात कर रहा हूं तो कौन कौन सा चैप्टर है, तो ये कुछ चैप्टर्स हैं जो आपको पढ़ना पड़ता है। चैप्टर से पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, बहुत सारे सवाल आते हैं सर अब हम क्या करें, समस्या तो आपने बता दिया, समाधान इसका क्या है। तो गाइज अगर समस्या मैंने आपको बताया है और अगर आपका आंख खोलने की मैंने कोशिश करी है तो उसका समाधान भी मैं दूंगा। तो गाइज कुछ सॉल्यूशन है जो मैं आपको देने वाला हूं, आप इसको अगर अमल करते हैं तो ये आपका बहुत एक स्कोरिंग पार्ट हो जाएगा और ये आपके लिए बहुत एक क्रीम रोल की तरह काम करेगा। तो सबसे पहला सॉल्यूशन ये देखिए, first thing computer is a scoring subject. पहले दिमाग में ये बैठा लो कि ये मेरा Scoring Subject है। अगर ऐसा बैठा ले तो जैसे आप जब ट्वेल्थ लेवल की बात करते हैं तो वहां पे हमारा हमारा जो फिजिकल एजुकेशन चैप्टर हुआ सब्जेक्ट हुआ करता था, हम लोग एग्जाम के टाइम ही पढ़ते थे, ठीक है, हम कम भी पढ़ते थे लेकिन मेरा स्कोर कर देता था, ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ पढ़ना पड़ेगा। तो इसको आप समझो कि इसके इसमें हमको स्कोर करना है। अगर ये एबिलिटी इंप्रूव कर लिए तो आपको बहुत ही फायदा। पहले ये मेंटेलिटी आपको सेट करना पड़ेगा कि ये मेरा Scoring Subject है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, ये नहीं होता है, बहुत सारे बच्चों के साथ ये हो नहीं पाता है कि वो थिंक कर पाते हैं कि ये मेरा स्कोरिंग पार्ट है।
दूसरे पॉइंट पे आते हैं गाइस, दूसरा पॉइंट है प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस। आप दूसरे प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस करो, आप सिलेबस देखो जो मैंने अभी आपको बताया, और देखो किस स्टैंडर्ड का क्वेश्चन आता है, आप उस स्टैंडर्ड का क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना या उसको पढ़ना स्टार्ट कर दो। तीसरी अगर मैं बात करता हूँ, make a proper notes of all topic. Guys मैंने यहाँ पे कुछ टॉपिक्स आपको दिखाए थे, इन सारे टॉपिक्स का आपके पास एक प्रॉपर नोट्स होना चाहिए। आप जैसे जीए का नोट्स बनाते हो, आप जैसे रीजनिंग का नोट्स बनाते हो, इस सब्जेक्ट का भी एक प्रॉपर नोट्सिंग होना चाहिए, तब आपके लिए 50% काम आपका वही हो जाता है। तो try to make a proper notes of all topics which are mention there. यहाँ पे जो भी मेंशन है इसका एक प्रॉपर नोट्स बनाए, आपके लिए बहुत खास होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे अगर बात करते हैं गाइस, तो ये मैंने बता दिया कि आप प्रीवियस पेपर एनालिसिस करें। तीसरा, make a proper notes of all topics, then make up. फिर चौथा मैं बोल रहा हूं अगला topic, regular attempt full mock और mains, mock of mains at least twice a week in a week. कहने का मतलब ये गाइस, अगर मैं आपको यहाँ पे बताता हूं, आप कम से कम ये काम करें, ठीक है, चलिए ट्वाइस इन अ वीक। तो गाइज अगर मैं बात करूं, आप ऐसा कर सकते हैं कि आप जब भी, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि जब आप एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, सर मेरा प्रीलिम्स तो हुआ ही नहीं, अब मेंस की तैयारी क्यों करें अभी। लेकिन ये मानसिकता बदलिए, आप अगर मॉक टेस्ट लगा रहे हैं, अगर सब वीक में सेवन डेज का आप सेवन मॉक लगा रहे हैं, तो एटलीस्ट दो या तीन मॉक ऐसा हो जो आपका फुल मॉक हो और वो आपका फुल मेंस का मॉक हो। अगर ये मेंटालिटी आप स्टार्टिंग से बना के रखते हो तो आपके जहन में ये जरूर बैठ जाता है कि सर मुझे ना फाइनल करना है, मुझे फाइनल करना है। वो बच्चे जो सिर्फ प्री लगा रहे हैं कि सर पहले प्री तो हो, तो उसका मतलब उनका मकसद ही वैसे प्री को क्वालिफाई करना। लेकिन मैं जहां तक मानता हूं, अगर आप इस फील्ड में आए हैं तो आपका मकसद होना चाहिए फाइनल सिलेक्शन के लिए, और सिलेक्शन में आपके लिए मदद करता है ये। तो जब से प्रिपरेशन स्टार्ट करो, हर वीक एटलीस्ट अगर प्री का आप चार टेस्ट अटेम्प्ट ले रहे हो, अगर वहां पे दो ले रहे हो तो उसका कम से कम फिफ्टी परसेंट आप आ, किसके दे दो, तो मेंस को दे दो। और फिर जैसे जैसे आपका सिलेबस कवर होता जाएगा आप उसको मतलब और रेशियो बढ़ाते जाओ, ठीक है। और जब प्री आपका कंप्लीट हो जाएगा तो आपके पास इतना समय रहता है कि सिर्फ आपको रिवीजन चाहिए होता है वहां, क्योंकि प्री और मेंस के बीच में आप कुछ नए चीजें ट्राई करोगे नहीं, मैं अब देखता हूं कि मेंस का पेपर कैसा होता है, आपके लिए वो कभी वर्क नहीं करेगा। आपको वो तब वर्क करेगा कि आप शुरू से दिमाग में बैठ के रखो मेरे को प्री भी करना है, मेंस का भी करना है। प्री का पेपर एनालिसिस करो, मेंस का पेपर एनालिसिस करो, अगर ये दोनों चीजें पैरेलल लेके चलते हो तब जाके आप एक फाइनल सिलेक्शन की ओर बढ़ पाते हो। तो ये चीज हो गया। अगर मैं बात करता हूं अगले पॉइंट में, सब्जेक्ट वाइज क्विज। गाइज ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इनिशियल लेवल पे, और आगे भी आपको रिवीजन में काम होता है। इन केस अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरा ये सेगमेंट वीक है, इसे computer की मैं बात करता हूं, आप फुल मॉक टेस्ट लगा रहे हो, यहाँ पे आपको वो क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, चालीस क्वेश्चन, आप वहां पे सॉल्व करते जाओ। साथ ही साथ इसमें रेगुलर टच में रहने के लिए करना कुछ नहीं, रेगुलर आप क्विज दो हमारे एप्लीकेशन पे, हमारे Adda247 के एप्लीकेशन पे आपको रेगुलर सब्जेक्ट वाइज क्विज मिलेगा। किसी भी एग्जाम के लिए हो, अगर computer का क्वेश्चन है तो आप जाइए डेली दस क्विज खेलिए। मैं वहां पे सॉल्व करने नहीं बोल रहा, मैं खेलने के लिए बोल रहा हूं। आप सॉल्व करोगे आपको ये पता चल जाएगा कि ये आंसर है, ये आंसर नहीं है। बस जो क्वेश्चन नया आ रहा है उसको राइट डाउन करते जाओ। अगर ऐसे करके टिल एग्जाम तक आपके पास सौ दो सौ क्वेश्चन का कलेक्शन हो गया नया, तो यही रहेगा आपके एग्जाम में। तो गाइज अगर ये आप काम करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा फायदा होता है।
यानी कि अगर आप इस सब्जेक्ट को स्कोरिंग बनाना चाहते हैं तो ये जो पांच लाइन है ये आपको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, तभी जाके ये आपका Scoring Subject बना। अगर इतना कर लेते हो ना दोस्तों तो ये आपको बहुत बड़ा बेनिफिट देने वाला, कहा बोलूँ ना कि ये आपका तुरुप का इक्का साबित हो जाएगा। अगर आप फाइनल सिलेक्शन के बारे में बात करते हैं, आप यहाँ पे अच्छा स्कोर कर सकते हैं अगर इन पैटर्न को आप फॉलो करते हैं तो, ठीक है। चलिए, मैं उम्मीद करूंगा कि ये आपके लिए इंफॉर्मेशन बहुत खास रहा होगा, बहुत सारी जानकारी मैं दे पाया हूँ यहाँ पे, और इस पे आप अमल करेंगे और अपने सिलेक्शन क्या बढ़ेंगे। चलिए दोस्तों, अब जाते जाते इतना जरूर कह दूं कि अगर आप बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो we have a two batches. First one है IBPS RRB alpha batch, second one RBI assistant batch, और ये दोनों बैच है महापैक में इनरोल है। अगर अभी तक आप इनरोल नहीं किए तो इनरोल कर लीजिए। जब आप इस बैच में इनरोल कर रहे होंगे, for get a maximum discount we have to put a referral code Y seven zero six. Y seven zero six का इस्तेमाल करके आप इस कोर्स में एडमिशन ले लें। मैं आपको जानकारी दे दूं, अगर आपके पास महापैक है तो आपको इसको अलग से एडमिशन लेने की आवश्यकता है नहीं। मैं अपनी क्लास की टाइमिंग बता दूं, मेरा अल्फा बैच में जो बैच है वो क्लास मेरी स्टार्ट होने वाली फिफ्थ जून से स्टार्ट होने वाली दोपहर तीन बजे, ठीक है। और ये जो बैच RBI Assistant का बैच है, इसकी क्लासेस सत्रह मई से स्टार्ट होने वाली है और ये होगा शाम सात बजे। तो आइए बैच को ज्वाइन कीजिए और बढ़िया से पढ़िए, हम आपके लिए बहुत बड़ा वरदान साबित होगा। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छा लगा होगा और आप इससे लाभान्वित हो पाएंगे और इसका इंप्लीमेंट करेंगे। गाइज, ऐसे ही सवालों का अगर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमारा Adda247 का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है। अगर ये ऐप आपके मोबाइल में रहता है तो ये आपको कभी भूलने नहीं देगा कि आप एक एस्पिरेंट हैं। तीसरी जानकारी, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं और आप एक एस्पिरेंट हैं तो आपको इस चैनल जरूर सब्सक्राइब करना चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर के लिए जो भी चीज़ें चाहिए होती है ये सब हम इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाते हैं। तो चलिए अभी तक के लिए इतना रखते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए good luck, good bye, wish you all the best दोस्तों।